दोस्तों सैमियल मूरे वॉल्टन एक ऐसा व्यक्ति था जो एक समय में अकबार बेशने का काम किया करता था उसने बड़ी मेनस से कुछ पैसों का जुगाड किया और एक वॉल्मार्ट नम का छोटा सा रेटेल स्टोर खोला उसके आसपास के पड़ोसी सोचा करते थे कि एक अकबार बिशने वाला आदमी कितने ही दिनों तक एक रेटेल स्टोर चला सकता है लेकिन वो कहते हैं न कि स्मार्ट वर्ग से दुनिया में कुछ भी हासिल किया जा सकता है तो सैम भी कुछ ऐसे ही करता है और अपनी कुछ स्मार्ट स्टैटिजीज के जरिए वाल्मार्ट को इतनी उचाई पर ले जाता है कि आज दुनिया के 19 देशों में वाल्मार्ट के करिब साड़े 10,000 से जादा स्टोर्स खुल चुके हैं इसके साथ ही वाल्मार्ट के वेलियोचन आज की रेट में 400 बिलियन डॉलर से जादा हो चुकी है और ये दुनिया का सबसे बड़ा रिटेल स्टोर माना जाता है तो इस वीडियो में आज हम बात करने की कुशिश करेंगे किस तरीके से सैम वाल्टन ने एक वाल्मार्ट के स्थापना किया और उसमें क्या स्टैटिजीज लगाई जो कि आप भी अपने बिजनस में इंप्लिमेंट कर सकते हैं हम ऐसी उसकी बेसिक स्टैटिजीज के बारे में बात करने वाले हैं और कुछ स्मार्ट स्टैटिजीज भी समझेंगे जिससे कि सैम वाल्टन ने दुनिया के सबसे बड़े रिटेल स्टोर को बनाने के शुरुआत किया दोस्तो आई इस वीडियो को शुरू करते हैं इसमें आपके बिजनस के लिए काफी सारी लर्निंग्स है इस वीडियो को इसकिप मत करिएगा हेलो दोस्तो मेरा नामी दीपका देखने डिश्टा रट तो अगर हमें वाल्मार्ट की बिजनस स्टैटिजीज को समझता है तो हमें पहले सैम वाल्टन के कुछ बैक्राउंड को समझना पड़ेगा अमेरिका के किंग फिश्टर शहर में रहने वाले सैम के बच्चमन के दिन काफी गरीबी में गुजरे जहां सैम अपना और अपने परिवार का पेट भरने के लिए और अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए अकसर काई सारी छुटी छुटी जॉब्स किया करता था जैसे अर्ली मॉनिंग अकबार पहुचाना, गायों का दूद निकाल के बिचना, दिन के वक्त रिटेल इस्टोर पे काम करना और अगर इससे भी खर्च नहीं निकल पाता है तो साम के समय वो रिश्टरेट पे वेटर की भी जॉब्स किया करते थे और उनसे मिलने के बाद वो बिजनस के ऑपरेशन, प्लैनिंग, मैनेजमेंट इन सब चीज़ों को वो काफी बारिकी से समझने लगे थे, काफी चोटी ही उम्र में इसके साथ ही रिटेल स्टोर पर काम करने के दौरान सैम को रिटेल मार्केट के भी अच्छी खासी नॉलेज हो गई जिसके बाद सैम ने अपके 26 साल के उम्रे पर जॉब छोड़के अपने फादर इनलॉ से कुछ पैसे उधार लिये और उससे उन्होंने Ben Franklin की नमके एक फेमस स्टोर की फ्रेंचाइज ही खरीद लिया जिसके बाद सैम यहाँ पे Ben Franklin के नाम को अब किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते थे लेकिन यहाँ सैम के सामने अब कई सारी रेस्टिक्शन भी आ गए थी जिससे सैम तर रेविन्यू से 72,000 डॉलर तक ही हो पाता था लेकिन मार्केटों जो बाकी प्रेयर्स थे वो डेड़ लाग डॉलर तक अपना रेविन्यू जनरेट कर पा रहे थे लेकिन सैम के यहाँ पे एक खास बात आपको ज़रूर सीखनी चाहिए कि उन्होंने अपने कम्टीटर्स को देखे वो दुखी नहीं हुए इसके बज़ा वो वहाँ पे सर्च करने लगे कि मेरे कम्टीटर्स ऐसा क्या तरीके यूज़ करने जिससे के एड़ एंड सैम ने करें तीन बिजनस की बड़ी स्रेटिजी समझी जिससे आज भी वालमार्ट पूरी तरीके से यूज़ किया करता है दोस्तों इसमें सबसे पहला बिजनस लिसन आता है पावर अफ डिसकांटिंग इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि आप अपने प्रोड़क का प्रॉफिट मार्जिन इतना कम रख देजे कि आपकी विखरी अपने आप बहुत जादा होने लगेगी इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि अगर आप 300 रुपए की टीशर्ट है जिसमें आपको 100 रुपए प्रॉफिट मार्जिन है तो उसको अगर आप 300 रुपए का इच बेचते हैं और आप 100 लोग को बेचते हैं तो आपको 10,000 रुपए का प्रॉफिट होगा लेकिन वही T-shirt अगर आप 2500 रुपए का बेशते हैं तो यहाँ पे आपका profit margin हो जाता है सिर्फ 50 रुपए है लेकिन अब आपके T-shirt थुड़ी जादा sale होगी तो यहाँ पे अगर आपको 200 T-shirt sale होगी तो आपको भी profit बनेगा 10,000 रुपए का तो 200 customer और सारी चीजे भी आपके दुकान से ही खरीदेंगे इसके साथ ही जब ज़्यादा customer आएंगे तो आपकी publicity ज़्यादा होगी और market में आपकी value लगतार बढ़ती ही जाएगी इस business lesson का आपको लिए यह सबसे बड़ा advantage है कि जब आपके stocks जल्दी market में बेखेंगे तो वहाँ पर आपके customers ज़्यादा तर regularly आपके shop पे आएंगे क्योंकि आपके नए नए stocks और नए varieties market में आती रहेगी इस बात को अगर हम इंडिया के grocery section में देखें तो इस समय काई सारी companies low price bracket में आपस में fight करने कोश्च करें है जैसे कि Dunzo है, Zapto है या फिर Blinkit है जिन में सो कोई भी company अभी तक successful नहीं हुई है अपने customers को अपने साथ जोड़े रखने के लिए क्योंकि इंडिया का customer price sensitive काफी ज़्यादा है पचास से ज़्यादा शैरों में और इनके 200 से ज़्यादा इस समय फ्रेंचाइजी इनोंने सूपर मार्केट से खोल दिया है मतलब अगर किसी को अपना सूपर मार्केट बनाना है तो यह आपके लिए completely build करके देते हैं अब यह companies क्यों successful है offline वाली क्योंकि यह customer को genuine चीज़े provide करने में ज़्यादा focus करती है तो आप अगर low price bracket में जाते हैं तो आप fail हो सकते हैं तो यहाँ पे आप एक success होने का काफी बड़ा chance हो जाता है तो अगर आप low price bracket को छोड़के customer को better serve करने में focus करते हैं आप भी अपना super market शुरू कर सकते हैं क्योंकि लोग अपने day to day life की चीज़े तो खरीदेंगे चाहे recession आजाए चाहे कुछ भी इस हिती आजाए क्योंकि आपने covid pandemic भी देखा था कि सबसे ज़्यादा grocery sections नहीं कमाया था तो दोस्तों आए वीडियो में वापस आते हैं और तीसरा benefit यहां पर यह हो जाता है कि जब आप wholesaler से ज़्यादा product खरीद रहे होंगे आप लगतार stocks भरते जा रहे हैं अपने पास तो वो आपको margin भी थोड़ा ज़्यादा दे देगा पर 10% के साथ Sam की cost करीब $1.8 ही पढ़ती थी जिसके बाद दूसरे retailers इस $2 के product को $4 में बेचा करते थे और वहाई Sam Walton इसे $3.5 में ही बेचा करते थे और दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा लेकिन Sam के इसी business model के देंप पे आज Walmart इतना आगया चुका है आज के time में जहां दूसरे retailers, wholesalers किसी भी product की करीब 20,000 unit ही खरीदते हैं वहाई Sam उस same product की करीब 2 million unit खरीद लिया करते हैं ऐसे में wholesaler 20,000 unit खरीदने वाले retailer को $2 का profit रख कर समान बेचता है जिससे wholesaler को करीब total $40,000 का profit होता है और इस तरह से उस retailer के लिए उस particular product की cost हो जाती है $5 इसके बाद अगर हम Walmart के case में देखें तो वहाँ पे जो wholesaler है वो सिर्फ आधे dollar का ही profit margin रखता है Walmart से लेकिन Walmart करीब 2 million dollar से जादे का product खरीदती है तो यहाँ पे जो total उनको profit हो जाता है wholesaler को वो $1,000,000 का हो जाता है और इस तरह से Walmart के लिए उस particular product की cost बन जाती है सिर्फ $3,000 वहीं जब retailer इस product को खरीद चुका है $5,000 का तो वो $2,000 का यहाँ पे profit रखके वो $7,000 में बेचता है याने इस छोटी सी trick को अपना कर Walmart अपने competitors को ही खतम कर दे रहा है क्योंकि obvious सी बात है कोई भी retailer completion के चकर में cost price से तो कम में product कभी sale ही नहीं करेगा खेराब तो शुरुबात में Sam अपने Ben Franklin इस store पर restriction की वज़ज़ से 20% product पर ही अपनी मर्जी से discount लगा पाते थे लेकिन बात में जब Sam ने अपना खुद का retail store Walmart खोला तो इस अकेले business lesson ने Sam के लिए पूरी सफलता के रास्ते खोल दिये थे लेकिन यहाँ एक सवाल आता है कि Sam का जो business model था वो बाकी retailers भी समझते थे तो उन्होंने भी ये same business model क्यों नहीं अपने business में implement किया तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि Sam घंटो तक दूसरे stores पर जाके उनको observe किया करते थे कि वहाँ पे जादे customer क्यों आते हैं और वहाँ पे Sam ने realize कि उस समय को जो best stores थे उनमें कुछ ऐसा था customer को attract करने वाला जिससे कि वो काफी ज़्यादा sales कर लिया करते थे जैसे कि कुछ retail store customers को अपने तरफ attract करने के लिए अपने या कुछ product को बिलकुली zero profit के साथ बेचा करते थे ताकि जब customer उन products को देखे तो उनने जाने अन जाने अहसास हो कि इस retail store पे सब कुछ काफी ज़्यादा स्तस्ता मिल रहा है इसलिए वो ज़्यादा सा ज़्यादा shopping वहां किया करते थे वहीं दूसरी तरफ कुछ retail stores अपने हाँ ice cream machine रखते थे ताकि बच्चे ice cream खाने में busy हो जाए और parents सुकून से shopping कर लिया करें ये तो मैंने दो strategy बताई लेकिन Walmart ऐसे कई सारे strategies लेके आया यहाँ पे जिस वज़े से वो parents को और वो नई customers को attract करने में काफी ज़्यादा सफल रहा इसके लमा business और market को समझने के लिए Sam बड़े-बड़े businessman के यह appointment भी लेते थे जहाँ वे खुद एक छोटा से retailer बता के उनसे business और market related knowledge भी लिया करते थे जिसे सीखने के बाद Sam को आगे बढ़ने में देर नहीं लगी और उनने कुछ सालू के अंदर ही अलग-अलग location पे सैकडो Walmart के stores खोल दिये थे लेकिन अब Sam के साथ जो बड़ी problem थी कि जब सैकडो stores खोल गए है तो Sam उसको manage कैसे करेंगे क्योंकि उनको अलग-अले stores पर अगर वो जाते, visit करते, वहाँ पे computer analysis करते, वहाँ पे customers की demand को समझते तो ये possible नहीं होने बाला था तो इसको सालू करने के लिए Sam ने एक ऐसा रास्ता निकाला जो उनके success का तीसरा सबसे बड़ा business lesson मिला जो की एक है team management Sam ने सबसे पहले अपनी सभी stores के manager को उनके Walmart retail store का कुछ percent का मालिक बना दिया जिससे managers Walmart को अपना समझने लगे और उसे आगे ले जाने के लिए पूरे मन से काम करने लगे इसके साथ ही Sam हर Saturday को अपने सारे managers के साथ meeting किया करते थे और उन हर stores की problem को समझा करते थे और एक पूरे team के तरह सभी मिलके उस problem का solution निकाला करते थे और थर्ड Sam को अपना Ben Franklin वारा बूरा experience भी आता जहां उन्हें अपने ही store में काफी सारे restriction कर सामना करना पड़ता था इसलिए जब Sam ने अपने Walmart stores को ले तो उन्होंने managers को पूरी छूट दी जिसे वे अपने store में अलग-अलग products या offer लाकर experiment कर सकें और यह जान सकें कि customer के बीच में कौन सा product सफल है कौन सा product नहीं चल रहा है और अगर इन्हे experiments के दोरान किसी भी manager से कोई गलती हो जाय करती थी तो Sam उसको डाटने के बजाए उनको encourage शिया करते थी कि आप आने वाले टाइम में और ज्यादा better करिए और इन experiments का ही नतीजा था कि आज के टाइम में Walmart का लगबग हर एक store काफी अच्छा perform कर रहा है तो दोस्तों ये थे Sam Walton के तीन सबसे बड़े business lessons लेकिन यहापे कुछ ऐसे छोटी छोटी strategies और भी है जिसने Sam Walton के इस business को काफी ज्यादा सफल भी बना दिया और तो चलिए इन rules के बारे में भी जानते हैं जैसे सबसे पहला है commit to your business चाहे किसी को आपके business के उपर भरुसा हो या ना हो लेकिन आपको अपने business पर पूरा भरुसा करना है ठीक वैसे ही जैसे Sam ने अपने business पर किया और आप अपने business को अपने काम को प्यार करोगे तो naturally ही आप उसे बहतर बनाओगे और एक नएक दिन आप उसमें जरूर सफल हो जाओगे यही model यहाँ पर Sam ने भी यूज किया था अपने साथ दूसरा rule है exceed your customer expectation इसका मतलब आपका जब भी customer आता है तो उसको पहले आप बहतर से बहतर product दीजे इसके साथ ही आप customer को कुछ free products बिले दीजे ताकि customer आपका delighted हो जाए आप पर जैसे कि हम इसको ऐसे समझ सकते हैं कि अगर आपने अपने store में बच्चों के खिलने का space प्रोवाइट कर सकते हैं या फिर बड़े बुजूर्गों के बैटने की व्योस्ता कर सकते हैं ऐसा करने से customer की expectation आपसे बढ़ जाएगी और जब उन्हें ये सुवधाएं दूसरे store पे नहीं बिलेगी तो उनका एक मात्री solution होगा आप ही का store और वो आप ही कहा ही हमेशा आएंगे यहां तीसरा reason आजाता है behavior आपने बहुत सारे stores में देखा होगा कि जो staff होते हैं वो customer के साथ अच्छा behavior नहीं करते हैं और अगर customer के साथ एक बार अच्छा behavior नहीं हुआ तो customer लोट के आपके store पे कभी वापस नहीं आने वाला है तो यह rule आपको हमेशा follow करना है आपको customer के साथ हमेशा well behaved रहना है जिससे customer को comfortable feel होगा और वो बार बार आपके store पे shopping के लिए आएंगे rule no.4 कहता है appreciate अगर आपको अपने business को बहुत आगे ले जाना है तो अपने आपको staff को इसके साथी managers को आपको हर समय appreciate करना होगा उसको आपको बढ़ावा देना होगा कि आप अपना काम अच्छा कर रहे हो और आप इससे भी और ज्यादा अच्छा कर सकते हो इससे जो आपका staff होगा वो हमेशा आपके लिए काफी dedicated रहेगा पांसवा rule कहता है कि control your expenses आपको अपने computer के तुलना में अपने खर्च को काफी कम रखना है जिससे अगर कभी आपके business में loss भी होता है तो आप उस बड़ी आसानी से उस loss को recover भी कर सकते हैं rule no.6 कहता है कि swim upstream इसका मतलब यह है कि market में जो बाकी लोग कर रहे हैं आप उसका just opposite करिये तो आप market में बाकी लोगों से बिल्कुल अलग दिखाई देंगे और आपके सफल होने के chances काफी ज़्यादा बढ़ जाते हैं यही बात YouTube पे भी कही जाती है कि अगर आप अपना YouTube चैनल खोलना चाते हैं तो आप वो करिए जो बाकी लोग नहीं कर रहे हैं और यही चीज़ हर business में भी apply होता है इसे लोगों का attraction काफी तेजी से आपके तरफ बढ़ता है रूल नमबर 7 कहता है listen to everyone in your company अगर आप अच्छा चाहते हैं अपने business को grow करना तो आपको company में सब की बात सुननी होगी और यही काम सैम किया करते थे हर Saturday को अपनी meeting के अंदर अपने हर managers की बात सुना करते थे क्योंकि ऐसा करने पर definitely आपको नए ideas मिलेंगे जो कि आपके business को काफी ज़्यादा grow करेंगे रूल नमबर 8 कहता है कि motivate your partners अपने stores के manager को सिर्फ पैसे और ownership ही देना काफी नहीं है expectation है अपनी company के साथ आपको वो चीज़ें सबके साथ शेयर करनी है आपको अपने brand का विजन शेयर करना है Walmart exactly customers को delight करना चाहता है यही reason उन्होंने अपने managers अपने staffs के साथ भी शेयर किया तो दोस्तों यही तीन business strategy और नौ rules के वज़े से ही आज Sam Walton ने Walmart को दुनिया का सबसे बड़ा retail store बना की रख दिया है आप भी comment option में लिखके बताएं कि आपको कौन सा rule और कौन सा business session सबसे जादा पसंद आया इसके लावा और क्या strategy होताती है एक retail store को आगे बढ़ाने के आप comment option में जरूर लिखके बताएगा वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा वेल आकने प्रेस करिएगा